Hi guys, welcome to my YouTube channel. Today English speaking practice. Let's start. First में है ए। ए का मतलब होता है एक। For example, there is a book. वहाँ एक पुस्तक है। There is a book. वहाँ एक पुस्तक है। नेक्स्ट है ही। ही का मतलब होता है वह। इसका यूज हम जहाँ पर पुरुष का बात हो रहा है वहाँ पर हम ही का यूज करेंगे। For example, he is Rohan. वह रोहन है। He is Rohan. वह रोहन है। नेक्स्ट फोर। फोर का मतलब होता है लिए। फॉर यू, तुम्हारे लिए। फॉर यू, तुम्हारे लिए। नेक्स्ट है एंड। एंड का मतलब होता है और। For example, chocolate and biscuit. Chocolate और बिस्किट। नेक्स्ट है एट। एट का मतलब होता है पर। For example, he is at home. वह घर पर है। He is at home. वह घर पर है। नेक्स्ट है एज। एज का मतलब होता है जैसा। For example, do as I say. जैसा मैं कहता हूँ करो। Do as I से। जैसा मैं कहता हूँ करो। नेक्स्ट आर. आर का मतलब होता है है। वी आर स्टूडेंट्स. हम विद्यार्थी हैं। We are students. Next है बी। बी का मतलब होता है हो। For example, it can be. यह हो सकता है। It can be. यह हो सकता है। नेक्स्ट ऑन। ऑन का मतलब होता है पर। ऑन द टेबल, मेज पर। On the table. नेक्स्ट है ऑफ। ऑफ का मतलब होता है का।
Example, cover of book, किताब का cover, cover of book. Next है टू। टू का मतलब होता है से, जैसे मंडे टू फ्राइडे, सोमवार से शुक्रवार, मंडे टू फ्राइडे। नेक्स्ट है आई। आई का मतलब होता है मैं। I am students, मैं एक छात्र हूँ। I am a students. Next है इन। इन का मतलब होता है मैं, जैसे इट इज़ इन बैग, यह बैग में है। इट इज़ इन बैग, यह बैग में है। नेक्स्ट है इज़. इज़ का मतलब होता है है, जैसे ही इज़ ए डॉक्टर, वह एक डॉक्टर है। He is a doctor. Next है इट. इट का मतलब होता है यह। इसका यूज़ हम निर्जीव वस्तु के लिए करेंगे, जैसे इट इज़ माई पेन, यह मेरी कलम है। It is my pen. Next you. You का मतलब होता है तुम, जैसे यू कैन गो, तुम जा सकते हो। यू कैन गो, तुम जा सकते हो। नेक्स्ट दैट. दैट का मतलब होता है वह। Example, that is my bag, वह मेरा बैग है। दैट इज़ माई बैग, वह मेरा बैग है। दिस. दिस का मतलब होता है यह। Example, this is my pen, यह मेरा पेन है। This is my pen, यह मेरा पेन है।
दे, दे का मतलब होता है वे या उन्होंने। एग्जाम्पल, दे डिड इट, उन्होंने ये कर दिया। दे डिड इट, उन्होंने ये कर दिया। फ्रॉम, फ्रॉम का मतलब होता है से। I am from Pune, मैं पुणे से हूँ। I am from Pune. Next है हैव, हैव का मतलब होता है पास। Example, I have a pen, मेरे पास एक कलम है। I have a pen, मेरे पास एक कलम है। हिज, हिज का मतलब होता है उसका, उसकी या फिर उसके। Example, this is his book, यह उसकी किताब है। This is his book. Next है विथ, विथ का मतलब होता है साथ। एग्जाम्पल, गो विथ हिम, उसके साथ जाओ। गो विथ हिम, उसके साथ जाओ। नेक्स्ट है वाज, वाज का मतलब होता है था। आई वाज रनिंग, मैं दौड़ रहा था। I was running. नेक्स्ट है द, द का मतलब एग्जैक्टली तो कुछ नहीं होता है, लेकिन इसका यूज हम किसी वस्तु को बेहद खास बनाने के लिए करते हैं। Example, the car is red, car लाल रंग की है। यहाँ पे कार खास है इसलिए इसके साथ हम द का यूज करेंगे। The car is red. और, और का मतलब होता है या। मोबाइल और कंप्यूटर, मोबाइल या कंप्यूटर। नेक्स्ट है बाई, बाई का मतलब होता है द्वारा। Example, go by train, train से जाओ। Go by train.
वन, वन का मतलब होता है एक। Example, I need one cup of tea. एक कप चाय चाहिए। I need one cup of tea. Next है नोट। नोट का मतलब होता है नहीं। I do not like coffee. मुझे कॉफ़ी पसंद नहीं है। I do not like coffee. Next है बट। बट का मतलब होता है लेकिन। Example, but we will study. लेकिन हम अध्ययन या पढ़ाई करेंगे। But we will study. Next है व्हाट। व्हाट का मतलब होता है क्या। What is your name. तुम्हारा नाम क्या है। What is your name. Next है ऑल। ऑल का मतलब होता है सब या सभी। Example, all the lights went out. सारी बत्तियां जल गईं। All the lights went out. Next है वेयर। वेयर का मतलब होता है थे। जैसे दे वेयर प्लेइंग। वे खेल रहे थे। They were playing. When. When का मतलब होता है कब। When will you study. तुम कब पढ़ोगे। When will you study. तुम कब पढ़ोगे। नेक्स्ट है वी। वी का मतलब होता है हम या हम लोग। एग्जाम्पल, वी आर स्टडिंग. हम अध्ययन कर रहे हैं या हम पढ़ाई कर रहे हैं। We are studying. Next है देयर. देयर का मतलब होता है वहाँ। Example, there is my phone. मेरा फ़ोन वहाँ है। There is my phone.
नेक्स्ट है कैन. कैन का मतलब होता है सकता हूँ, सकते हैं या सकती हूँ। Example, you can speak English. आप अंग्रेजी बोल सकते हैं। आप अंग्रेजी बोल सकते हैं। You can speak English. Next है एन। एन का यूज़ हम वॉवेल के साथ करेंगे। आप लोग वॉवेल जानते होंगे, जैसे A E I O U. Example, I ate an apple. मैंने एक सेब खाया। I ate an apple. Next है योर. योर का मतलब होता है तुम्हारा या आपका। What is your name? तुम्हारा नाम क्या है? What is your name. Next है विच. विच का मतलब होता है कौन सा। Which is your bag? आपका बैग कौन सा है? Which is your bag. Next है देयर. देयर का मतलब होता है उनका। It is their house. यह उनका घर है। It is their house. यह उनका घर है। नेक्स्ट है सेड। सेड का मतलब होता है कहा या बोला। They said to us. उन्होंने हमसे कहा। They said to us. They said to us. उन्होंने हमसे कहा। नेक्स्ट है इफ. इफ का मतलब होता है यदि या अगर। Use an umbrella if it rain. अगर बारिश हो तो छाता का इस्तेमाल करें। Use umbrella, use an umbrella if it rain. Next है डू. डू का मतलब होता है करना।
You just do you study. तुम बस अपना अध्ययन करो। You just do you study. Next है व्हील। व्हील का मतलब होता है गा, गे, गी। We will study. हम अध्ययन करेंगे या पढ़ाई करेंगे। नेक्स्ट है ईच। ईच का मतलब होता है प्रत्येक। मेमोरीज ईच वर्ड। प्रत्येक शब्द को याद करें। Memorise each word. नेक्स्ट है अबाउट। अबाउट का मतलब होता है बारे में या के बारे में। Tell me about yourself. अपने बारे में बताओ। Tell me about yourself. Next है हाउ. हाउ का मतलब होता है कैसे। How are you? तुम कैसे हो। How are you? तुम कैसे हो। नेक्स्ट है अप। अप का मतलब होता है ऊपर। हैंड्स अप, हाथ ऊपर। Hands up. वन। वन का मतलब होता है एक। वन कप ऑफ कॉफ़ी, एक cup coffee. One cup of coffee. Thanks for watching. I hope like this video. आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं। Keep learning, keep smile.